रेसलर विनेश फोगाट ने खेल रतना और अरजुन एवार्ड लोटा दिया है विनेश 30 दिसंबर को एवार्ड लोटा ने दिल्ली में परधान मंत्री नरेंदर मोदी के आफिस जा रही थी इसे पहले ही पुलिस ने उन्हें रोक लिया जिसके बाद विनेश ने करतव विपत पर जमीन पर ही अवार्ड रख दिया और हाथ जोड़ कर लोट गई विनेश ने तीन दिन पहले पिएम मोदी के नाम दो पेच की चिट्थी लिखी थी जिसमें महिला पहलवानों को इंसाफ ना मिलने की बात कही थी वहीं एवार्ड लोटाने पर विनेश ने कहा मैं इंसाफ के लिए यहां पहुँची हूँ जब तक इंसाफ नहीं मिलता यह लडाई जारी रहेगी बजरंग पूनिया ने विनेश की एवार्ड वापसी का वीडियो शेयर किया उन्होंने कहा यह दिन किसी खिलाडी के जीवन में ना आए देश की महिला पहलवान सबसे बुरे दौर से गुजर रही है विनेश से पहले बजरंग पूनिया ने अपना पदमिश्री अवार्ड लोटा दिया था वो इस एवार्ड को प्रधान मंतरी के घर के बाहर फूट पात पर रखकर आ गए थे वहीं साक्षी मलेक ने WFI की नई कारेकारणी में प्रिज भूशन के करीबी संजे सिंग के चुने जाने के बाद उसी दिन जूते टेबल पर रखकर कुष्टी से सन्यास ले लिया था बियो रिपोर्ट देरिक भासकर